नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। ईडी ऑफिस में मंत्री आलमगीर आलम से पूछताछ जारी। पीएस और सहायक के घर छापेमारी में मिले थे 35 करोड़, टेंडर कमीशन से जुड़ रहा मामला। झारखंड सरकार के ग्रामीण विकास विभाग मंत्री आलमगीर आलम से आज प्रवर्तन निदेशालय पूछताछ कर रही है। जांच एजेंसी ने समन भेजकर उन्हें सुबह 11 बजे हिनो स्थित क्षेत्रीय कार्यालय बुलाया था। वे 15 मिनट पहले ही ईडी ऑफिस पहुंच चुके थे। उनसे पूछताछ जारी है। बता दें कि टेंडर कमीशन मामले में ईडी ने आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव लाल, उनके नौकर समेत छह ठिकानों पर 6 मई को रेड की थी। वहीं 7 मई संजीव लाल के करीबियों के यहाँ छापा मारा था। इस कार्रवाई में संजीव लाल के सहायक जहांगीर के यहाँ से करीब 35 करोड़ रुपए कैश बरामद किया गया था, जिसके बाद ईडी ने 6 मई संजीव लाल और उनके सहायक जहांगीर को गिरफ्तार कर लिया था। फिलहाल दोनों ईडी की रिमांड पर हैं। पूछताछ में उन्होंने कई अहम जानकारियां दी हैं। अब ईडी आलमगीर आलम से पूछताछ करके इस मामले में अहम जानकारियां जुटाने का प्रयास कर रही है। आलमगीर आलम को पीएमएलए के तहत अपना बयान दर्ज कराने के लिए बुलाया गया है। मनी लॉन्ड्रिंग की जांच ग्रामीण विकास विभाग में कथित अनियमितता से संबंधित सवाल भी आलमगीर आलम से किए जाएंगे। यात्रियों से भरी बस ने ट्रक को मारी टक्कर, दो घंटे तक बस में फंसा रहा चालक, बाहर निकलने के बाद हो गई मौत, कई यात्री घायल। मुजफ्फरपुर से कोलकाता जा रही बस दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। हादसा सुबह हुआ। इस हादसे में ड्राइवर की मौत हो गई है, जबकि एक दर्जन से अधिक लोगों के घायल होने की सूचना मिली है। घटना बोकारो जिले के तोपचाची थाना क्षेत्र अंतर्गत तोपचाची बाजार स्थित नेशनल हाईवे की है। मुजफ्फरपुर से कोलकाता जा रही राज बस बी आर शून्य छह पी एफ एक चार दो तीन ने एनएच में चलती ट्रक को टक्कर मार दी। इस हादसे से बिहार के वैशाली जिला निवासी चालक ब्रजेश कुमार की मौत हो गई। घटना के संबंध में मिली जानकारी के अनुसार बस राजबस बिहार के मुजफ्फरपुर से कोलकाता जा रही थी। तोपचाची के समीप बस ओवरटेक करने के दौरान एनएच में चलती ट्रक को पीछे से जोरदार टक्कर मार दिया। टक्कर जोरदार होने के कारण बस का अगला हिस्सा पूरी तरह क्षतिग्रस्त हो गया। बस में करीब पंद्रह यात्री सवार थे। सभी यात्रियों को चोट आई है, जिसमें से कुछ यात्री गंभीर रूप से जख्मी हैं। सभी यात्रियों को आनन फानन में इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र सहो बहियार लाया गया। गंभीर रूप से जख्मी यात्रियों को बेहतर इलाज के लिए धनबाद स्थित S N M M C H अस्पताल भेज दिया गया है। घटना के बाद बस चालक ब्रजेश कुमार महतो बस में करीब दो घंटों से फंसा रहा। ग्रामीणों की मदद से करीब दो घंटे के बाद चालक ब्रजेश कुमार महतो को निकाला गया, तब तक उसकी मौत हो चुकी थी। रसमलाई में ज्यादा रस मांगने पर जमकर मारपीट, सोने का चेन भी छीन लिया। बोकारो जिले के नया मोड़ स्थित कालिका स्वीट्स में रसमलाई में रस की मांग को लेकर सोमवार को ग्राहक व दुकानदार में जमकर मारपीट हुई, जिससे दोनों जख्मी हो गए। दोनों ने काउंटर केस दर्ज कराया है। जख्मी दुकानदार मुन्ना केसरी की शिकायत पर दीपक चौरसिया, राजा मिथिलेश यादव व सोनू सिंह को आरोपी बनाया गया है। दुकानदार का कहना है कि आरोपियों ने उनकी दुकान से रसमलाई खरीदी, इसके बाद अधिक रस की मांग करने लगे। जब उन्हें अधिक रस देने के लिए मना किया गया तो मारपीट करने लगे। इधर ग्राहक दीपक कुमार की शिकायत पर दुकानदार अरविंद केसरी को आरोपी बनाते हुए प्राथमिकी दर्ज की गई है। ग्राहक का कहना है कि उन्होंने कालिका स्वीट से रसमलाई खरीदी, जिसमें रस कम था। जब उनसे रस की मांग की गई तो दोनों ने इनकार कर दिया। उन्होंने मिठाई वापस कर दी और रुपए की मांग करने लगे। इस पर दुकानदार उनके साथ मारपीट करते हुए उनके गले से सोने की चेन छीन ली। झारखंड में आज बारिश के आसार, 15 मई को छाएंगे बादल, लेकिन शुष्क रहेगा मौसम, कई इलाके में बढ़ने लगा तापमान। झारखंड में मौसम विभाग ने आज अलर्ट जारी किया है। राज्य में आज बारिश और तेज हवा की संभावना है। मौसम विभाग ने राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में कई जगहों पर गर्जन के साथ हल्के दर्जे की बारिश की संभावना जाहिर की है। मौसम विभाग के अनुसार कल भी बादल छाए रहेंगे, लेकिन मौसम शुष्क रहने की संभावना है। वहीं राज्य के कई हिस्सों में एक बार फिर तापमान में बढ़त दर्ज की जा रही है। राज्य में पिछले 24 घंटे के तापमान पर नजर डालें तो कई जगहों पर गर्जन के साथ बारिश भी हुई है। राज्य में सबसे अधिक बारिश पश्चिमी सिंहभूम के मनोहरपुर में दर्ज की गई है, जहां 10 मिलीमीटर बारिश हुई है। इसके अलावा गुमला, लोहरदगा सहित राज्य के कई इलाकों में बारिश हुई है। राज्य में सबसे अधिक तापमान उनतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस डाल्टनगंज में दर्ज किया गया। राज्य में न्यूनतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस रहा। राज्य में पंद्रह मई के बाद किसी तरह का अलर्ट जारी नहीं किया गया है, न ही मौसम में किसी बड़े बदलाव की संभावना जाहिर की गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी पूर्वानुमान के अनुसार मौसम सामान्य रहेगा, बारिश के आसार नहीं है। उन्नीस मई को राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में गर्जन और हल्के दर्जे की बारिश के आसार है। सत्रह मई तक राज्य में अधिकतम तापमान चालीस डिग्री के आसपास रहेगा, जबकि न्यूनतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। बगोदर में खुले में शौच के लिए खेत गए युवक की करंट लगने से मौत। झारखंड के गिरिडीह जिले के बगोदर थाना क्षेत्र में खुले में शौच के लिए गए एक युवक की करंट लगने से मौत हो गई। मंगलवार चौदह मई को अहले सुबह वह शौच के लिए खुले मैदान में गया था, तभी ग्यारह हजार वोल्ट का तार टूटकर उसके ऊपर गिर गया। मृतक युवक की पहचान इंदर साव के रूप में की गई है। बताया जा रहा है कि बगोदर थाना क्षेत्र के धरगुल्ली में यह घटना घटी है। युवक धरगुल्ली गांव का रहने वाला था। ग्रामीणों का कहना है कि जर्जर तार के टूटने की वजह से यह घटना घटी है। अगर बिजली विभाग ने समय पर जर्जर तार को बदला दिया होता तो आज यह घटना नहीं घटती। ग्रामीणों ने बताया कि गिरिडीह प्रशासन से लंबे अरसे से इस जर्जर तार की वजह से किसी अनहोनी की आशंका जताई जा रही थी। प्रशासन ने कई बार आग्रह भी किया था कि जर्जर तार को बदला जाए, लेकिन किसी ने इस पर ध्यान नहीं दिया। आखिरकार मंगलवार को हादसा हो ही गया। स्थानीय लोगों ने कहा कि जर्जर तार के टूटकर गिरने की वजह से इंदर साव गंभीर रूप से झुलस गया। आनन फानन में लोगों ने उसे बगोदर ट्रामा सेंटर पहुंचाया। हालांकि अस्पताल पहुंचने से पहले ही उसकी मौत हो गई थी। सूचना मिलने के बाद जिला परिषद सदस्य दुर्गेश कुमार बगोदर ट्रामा सेंटर पहुंचे। जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का राष्ट्रीय कैंप अब 20 जून तक झारखंड के सभी पांचों खिलाड़ी कैंप में बरकरार। साई सेंटर बेंगलुरु में हॉकी इंडिया के द्वारा जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम का राष्ट्रीय शिविर जारी है। पूर्व निर्धारित के अनुसार यह तीन अप्रैल से सोलह मई तक चलना था। इस कैंप में झारखंड के पांच खिलाड़ी नीरू कुल्लू, रजनी करकट्टा, बिनिमा धान, निराली कुजूर और निधा मिंज शामिल हैं। अब हॉकी इंडिया ने हॉकी झारखंड को सूचित किया है कि इस राष्ट्रीय शिविर को विस्तारित करते हुए 16 मई से 20 जून तक किया जा रहा है। इस कैंप में झारखंड के सभी पांचों खिलाड़ियों को बरकरार रखा गया है। ये सभी खिलाड़ी अभी राष्ट्रीय शिविर में ही हैं। इनमें से तीन खिलाड़ी नीरू कुल्लू, रजनी केरकेट्टा और बिनिमा धान 18 मई से 31 मई तक नीदरलैंड दौरे में जाएंगी। वहां से लौटकर सीधे कैंप में फिर से शामिल होंगी। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। ढुल्लू महतो पर सरयू राय ने जमीन पर कब्जा करने का लगाया आरोप, बीजेपी ने विधायक को दी बोरिया बिस्तर समेटने की नसीहत। भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो पर फिर एक बार जमशेदपुर पूर्वी के विधायक ने हमला किया है। सरयू राय ने भाजपा प्रत्याशी पर 50 से अधिक ग्रामीणों की जमीन पर जबरन कब्जा कर चार दीवारी बना घेरने का आरोप लगाया है। दरीदा और लेडी डूमर मौजा की 200 एकड़ जमीन पर चार दीवारी बना जमीन पर कब्जा करने की बात कही है। वहीं भाजपा ने अपने प्रत्याशी ढुल्लू महतो के पक्ष में सामने आकर बचाव किया है। पार्टी ने सरयू राय को अपने गृह विधानसभा क्षेत्र बोरिया बिस्तर लेकर जाने की नसीहत दी है। सरयू राय ने कहा कि बागमारा विधायक सब भाजपा प्रत्याशी ढुल्लू महतो ने बागमारा के दो गांव लेडी डूमर और दरीदा में जेल से ऊंची दीवार बनाकर 50 से अधिक रैयत किसानों की जमीन पर कब्जा किया है। जमीन के चारों ओर ऊंची चार दीवारी बनाकर किसान से औने पौने दाम पर जमीन देने का दबाव बना रहे हैं। जो किसान विरोध कर रहे हैं उन्हें हेलीकॉप्टर से अपनी जमीन जाने को कहते हैं। जमीन रैयतों किसानों की है, इसका कागजी प्रमाण है। वहीं पूर्व मेयर सह भाजपा नेता चंद्रशेखर अग्रवाल ने सरयू राय पर हमला बोलते हुए कहा कि पहले सरयू राय ने कहा कि वह धनबाद से चुनाव लड़ेंगे, जनता का समर्थन मिल रहा है, इसके बाद वह चुनाव नहीं लड़े। बयानबाजी से लोकतंत्र नहीं चलता। उनका हाल राजा पीटर जैसा है, उन्हें अपने क्षेत्र जमशेदपुर जाना चाहिए। पचास हजार का इनामी और यूपी के most wanted history sheeter Abhishek Singh Deoghar के होटल से गिरफ्तार। यूपी के इनामी अपराधी को देवघर के एक होटल से गिरफ्तार किया गया है। गिरफ्तार आरोपी के विरुद्ध यूपी के आजमगढ़, वाराणसी तथा जौनपुर जिले में कई मामले चल रहे हैं। यूपी के आजमगढ़ जिले के वर्धा थाना क्षेत्र के असवनिया निवासी आरोपी अभिषेक सिंह उर्फ रवि उर्फ राहुल सिंह के पास से सात दशमलव छह दो का चार गोली बरामद किया गया है। यूपी पुलिस से मिले इनपुट पर देवघर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया। अभिषेक सिंह सारवा मोड़ स्थित शोभा कॉम्प्लेक्स में रुका था। बीते सोमवार को ही देवघर बाबा मंदिर पूजा करने के लिए पहुंचा था। सूचना मिलने पर देवघर एसपी राकेश रंजन के निर्देश पर एक एसआईटी टीम का गठन किया गया। एसआईटी टीम ने शोभा कॉम्प्लेक्स के कमरा संख्या 112 से अपराधी को गिरफ्तार किया। कुख्यात अपराधी अभिषेक सिंह उर्फ रवि उर्फ राहुल सिंह के विरुद्ध आजमगढ़, वाराणसी तथा जौनपुर जिलों में कई कांड दर्ज हैं। इसके विरुद्ध यूपी पुलिस ने पचास हजार रुपए इनाम घोषित किया है।
शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी की बेल पर सुनवाई पूरी, हाईकोर्ट का फैसला सुरक्षित। झारखंड शराब घोटाला के जरिए मनी लॉन्ड्रिंग करने के आरोपी शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी की जमानत याचिका पर हाईकोर्ट में सुनवाई पूरी कर ली है। ईडी और योगेंद्र तिवारी का पक्ष सुनने के बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अब न्यायाधीश जस्टिस रंगोन मुखोपाध्याय की कोर्ट जमानत पर क्या फैसला सुनाती है, यह देखना काफी महत्वपूर्ण होगा। इससे पहले Ranchi PMLA prevention of money laundering act की स्पेशल कोर्ट ने योगेंद्र को बेल देने से इनकार कर दिया था। बता दें कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने शराब कारोबारी योगेंद्र तिवारी को पिछले साल उन्नीस अक्टूबर को गिरफ्तार किया था। उन पर शराब घोटाला के जरिए अवैध कमाई करने और मनी लॉन्ड्रिंग का आरोप है। इस मामले में ईडी ने तेईस अगस्त दो हज़ार तेईस को चौंतीस ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की थी। इनमें योगेंद्र तिवारी के देवघर स्थित होटल सिद्धार्थ के सामने स्थित गोदाम, बोपांस टाउन स्थित डॉक्टर राजीव पांडे अस्पताल के पास स्थित आवास, हरमू हाउसिंग कॉलोनी के डी टू स्थित messrs Santhal Pargana builders private limited और जमताड़ा के दो ठिकाने शामिल थे। झारखंड में पहले फेज में तिरसठ दशमलव एक चार फीसदी वोटिंग, सबसे ज्यादा सिंहभूम तो सबसे कम पलामू में मतदान। झारखंड में लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए वोटिंग खत्म हो चुकी है। वोटिंग खत्म होने तक चार सीटों पर तिरसठ दशमलव एक चार प्रतिशत मतदान हुआ। इसमें सबसे ज्यादा सिंहभूम में मतदान हुआ है। यहाँ छाछठ दशमलव एक एक प्रतिशत तो सबसे कम पलामू में उनसठ दशमलव नौ नौ प्रतिशत मतदान हुआ। वहीं खूंटी में पैंसठ दशमलव आठ दो प्रतिशत और लोहरदगा में बासठ दशमलव छह शून्य वोट डाले गए हैं। सिंहभूम, खूंटी, लोहरदगा और पलामू में सुबह से ही बूथों पर लंबी लाइन लगी थी। महिला, बुजुर्ग और दिव्यांग वोटर्स उत्साहित दिख रहे थे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने सरायकेला खरसावां में अपने परिवार के साथ वोट डाले। वहीं भाकपा माओवादियों ने चाईबासा के सारंडा में वोट का बहिष्कार करते हुए सड़क पर पेड़ गिरा दिया था। वहीं मांडर विधायक शिल्पी नेहा तिर्की के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। शिल्पी नेहा तिर्की पर आरोप है कि मतदान केंद्र के बाहर सभा कर रही थी। इसको लेकर आईपीसी की धारा एक सौ अट्ठासी और एक सौ छब्बीस के तहत केस दर्ज किया गया। पहले चरण की चार सीटों पर 45 प्रत्याशी मैदान में हैं, जिनकी किस्मत का फैसला चौसठ लाख सैंतीस हजार चार सौ साठ वोटर्स करेंगे। चारों लोकसभा क्षेत्र में पाँच सौ उन्नीस बूथों पर वोटिंग की गई। आदिवासियों को अपनी तरफ एकजुट करने में जुटी भाजपा, बाबूलाल ने कहा गांडे में हारेगी कल्पना। गांडे विधानसभा सीट पर आदिवासियों की संख्या अधिक है और निर्णायक भी। यहां झामुमो ने कल्पना सोरेन को उम्मीदवार बनाया तो आदिवासियों का झुकाव भी झामुमो की तरफ रहा है। इन सबों के बीच भारतीय जनता पार्टी आदिवासियों को अपनी तरफ गोलबंद करने के प्रयास में जुट गई है। ऐसा ही प्रयास भाजपा अनुसूचित जनजातीय मोर्चा के द्वारा किया गया है। मोर्चा ने गांडे के कुसुम्भा में सम्मेलन किया, जिसमें काफी संख्या में लोगों का जुटान हुआ। इस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी मौजूद रहे। इनके अलावा कोडरमा लोकसभा प्रत्याशी केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी के साथ कई कार्यकर्ता भी मौजूद रहे।
चतरा का कुख्यात अपराधी लालू साव गिरफ्तार, देसी पिस्टल, पांच राउंड कारतूस व दो दशमलव सात सौ किलो अफीम जब्त। चतरा जिले में सदर पुलिस ने कुख्यात अपराधी लालू साव को गिरफ्तार किया है। उसके पास से एक देसी पिस्टल, पांच राउंड कारतूस, दो दशमलव सात सौ किलो अफीम व एक बिना नंबर की बाइक को जब्त किया है। जब्त अफीम लूटा हुआ लालू साव सदर थाना क्षेत्र के नवडिया गांव निवासी दुलारचंद साव का पुत्र है। यह जानकारी एसडीपीओ संदीप कुमार सुमन ने मंगलवार चौदह मई को अनुमंडल कार्यालय स्थित अपने कार्यालय कक्ष में दी। उन्होंने बताया कि चतरा के पुलिस अधीक्षक विकास कुमार पांडे को गुप्त सूचना मिली थी कि कुख्यात अपराधी लालू अपनी बहन के घर कठौतिया के पास आया हुआ है। सूचना के आलोक में छापामारी टीम का गठन किया गया। टीम ने त्वरित कार्रवाई करते हुए कठौतिया स्थित घर पहुंचे। एसडीपीओ ने बताया कि पुलिस की गाड़ी को देखने के बाद लालू ने अपनी बहन के घर से भागने का प्रयास किया। जवानों ने पीछा करके उसे धर दबोचा। उसकी तलाशी लेने पर कमर से एक देसी पिस्टल और मैगजीन में लोड पांच कारतूस बरामद किए गए हैं। लालू की निशानदेही पर बहन के घर के बाहर खड़ी बाइक व बाइक की सीट के नीचे छुपा कर रखा अफीम जब्त किया गया है। कुख्यात अपराधी लालू साव इन दिनों क्षेत्र में आतंक का पर्याय बना हुआ है। लगातार हथियार के बल पर लूटपाट, छिनतई की घटना को अंजाम दे रहा था। इससे लोगों में भय का माहौल था। उसकी गिरफ्तारी से क्षेत्र के लोगों ने राहत की सांस ली है। मनरेगा 38 लाख सक्रिय श्रमिकों में दो लाख की मजदूरी भुगतान अटका, फंसा मजदूरी। सरकारी आंकड़ों से पता चलता है कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी योजना के तहत 38 लाख से अधिक सक्रिय श्रमिकों में से लगभग 5.9 प्रतिशत अभी भी आधारित भुगतान प्रणाली के तहत भुगतान के लिए अयोग्य है। मनरेगा में जो हालिया मजदूरों को भुगतान किया गया है, उसमें दो लाख से अधिक श्रमिकों का भुगतान फेल हो गया। बोकारो, सरायकेला, खरसावां, गुमला, पूर्वी सिंहभूम, पश्चिम सिंहभूम सहित पंद्रह जिलों की स्थिति काफी खराब है। यहाँ के सर्वाधिक मजदूर काम करने के बावजूद मजदूरी से वंचित रह गए हैं। ग्रामीण विकास विभाग ने इसकी समीक्षा की है और जिलों को National Payments Corporation of India system से मजदूरों को जोड़ने के लिए कहा है ताकि मजदूरी समय पर मिल सके। बता दें कि फर्जी कांडों की जांच के लिए नई प्रणाली शुरू की गई है। थाने से महज 100 मीटर की दूरी पर तीन दुकानों में चोरी। रांची के कांके थाना परिसर से महज 100 मीटर की दूरी पर तीन दुकानों में चोरी की घटना घटी है। न्यू मार्केट की तीन दुकानों में रविवार रात अज्ञात चोरों ने एक साथ चोरी की घटना को अंजाम दिया है। जानकारी के अनुसार दुकानों का छप्पर, सीट व दीवार की ईंट हटाकर चोरी कर ली गई है। न्यू मार्केट के दुकानदार रमेश के अनुसार शू सेंटर से हजारों रुपए के महंगे जूते की चोरी की गई है। वहीं डायना चाइना कॉस्मेटिक सेंटर के दुकानदार मोहम्मद असलम के अनुसार लगभग पाँच हजार रुपए कलाई घड़ी व कई महंगे कॉस्मेटिक सामान की चोरी की गई है। एक अन्य दुकानदार मतीन स्टोर से लगभग छह हजार रुपए की शीतल पेय की पदार्थ की चोरी की गई है। तीनों दुकान एक दूसरे से सटे हुए हैं। दुकानदारों का कहना है कि सोमवार सुबह दुकान खोलने के बाद उन्हें पता चला कि दुकान में चोरी की घटना घटी है।
झारखंड में दूसरे चरण के इतने उम्मीदवारों पर दर्ज है आपराधिक मामले, कई पर गंभीर आरोप, सबसे धनवान ये उम्मीदवार। झारखंड में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण देश के पांचवें की तीन सीटों चतरा, कोडरमा और हजारीबाग में कुल चौवन उम्मीदवार चुनाव लड़ रहे हैं। इनमें 18 अर्थात 33 प्रतिशत उम्मीदवारों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं। नौ उम्मीदवारों पर तो गंभीर मामले हैं। जिन उम्मीदवारों पर आपराधिक मामले दर्ज हैं उनमें आठ निर्दलीय हैं। इनमें से चार पर तो गंभीर मामले हैं। एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स ने उम्मीदवारों द्वारा नामांकन के समय दिए गए शपथ पत्र के आधार पर ये आंकड़े निकाले हैं। थोक महंगाई दर तेरह महीने के टॉप पर, खाने पीने की चीजें महंगी हुई, साबुन तेल जैसे डेली यूज के सामानों के दाम भी बढ़े। अप्रैल महीने में थोक महंगाई बढ़कर एक दशमलव दो छह प्रतिशत हो गई है। यह महंगाई का तेरह महीने का उच्चतर स्तर है। इससे पहले मार्च 2023 में थोक महंगाई दर एक दशमलव तीन चार प्रतिशत थी। खाने पीने की चीज़ों की कीमत बढ़ने से महंगाई बढ़ी है। वहीं इससे एक महीने पहले मार्च 2024 में ये शून्य दशमलव पाँच तीन प्रतिशत रही थी। वहीं फरवरी में थोक महंगाई शून्य दशमलव दो शून्य प्रतिशत थी और जनवरी में शून्य दशमलव दो सात प्रतिशत रही थी। इससे पहले अप्रैल में खुदरा महंगाई रिटेल इन्फ्लेशन दर 11 महीने में सबसे कम रही। अप्रैल में यह घटकर चार दशमलव आठ तीन प्रतिशत पर आ गई है। जून 2023 में यह चार दशमलव आठ एक प्रतिशत थी। हालांकि अप्रैल में खाने पीने की चीज़ें महंगी हुई हैं। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने सोमवार 14 मई को ये आंकड़े जारी किए हैं। वहीं एक महीने पहले यानी मार्च 2024 में महंगाई की दर चार दशमलव आठ पाँच प्रतिशत रही थी। खाद्य महंगाई दर आठ दशमलव पाँच दो प्रतिशत से बढ़कर आठ दशमलव सात आठ प्रतिशत पर पहुंच गई है। ग्रामीण महंगाई दर पाँच दशमलव चार पाँच से घटकर पाँच दशमलव चार तीन आ गई है और शहरी महंगाई दर चार दशमलव एक चार से घटकर चार दशमलव एक एक पर आ गई है। थोक महंगाई के लंबे समय तक बढ़े रहने से ज़्यादातर प्रोडक्टिव सेक्टर पर इसका बुरा असर पड़ता है। अगर थोक मूल्य बहुत ज़्यादा समय तक ऊंचे स्तर पर रहता है। तारा शाहदेव केस, रंजीत कोहली की मां और मुश्ताक अहमद को एससी से मिली bail. National rifle shooter Tara Sahdev के साथ यौन उत्पीड़न करने के दोषी रंजीत सिंह कोहली की मां कौशल रानी और हाईकोर्ट के बर्खास्त रजिस्ट्रार मुश्ताक अहमद को बड़ी राहत मिली है। झारखंड हाईकोर्ट ने दोनों दोषियों को जमानत की सुविधा प्रदान कर दी है। दरअसल रांची की सीबीआई कोर्ट ने रंजीत कोहली को अंतिम सांस तक जेल में रहने की सजा दी थी। वहीं उसकी मां कौशल रानी और मुश्ताक अहमद को 10 साल की सजा सुनाई गई थी। रांची सीबीआई कोर्ट के आदेश को मुश्ताक और कौशल रानी ने झारखंड हाईकोर्ट में चुनौती दी थी, जिस पर सुनवाई हुई और दोनों को बेल मिल गई। फिलहाल दोनों दोषी न्यायिक हिरासत में हैं। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल news jharkhand पर चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।